hindu dharam में माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा गया है तो वहीं कुबेर जी को धन के देवता माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि कुबेर जी जिस व्यक्ति से खुश हो जाएं तो उसकी किस्मत में ढेर सारा पैसा और खुशियों का समंदर बरसने लगता है। आज 150 सालों के बाद एक बार फिर से महासंयोग बना है। ऐसे में इस बदलाव से कुछ राशियों के जातकों की किस्मत का काया पलट होगा। आज हम आपको उन्हीं राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि कौन सी हैं वो राशियां। पहला, मेष राशि। 150 साल के बाद कुबेर जी महाराज मेष राशि पर एक बार फिर से मेहरबान होने जा रहे हैं। इस राशि के जातकों के भविष्य में पदोन्नति के योग बन रहे हैं। कारोबार में सफलता मिलने के आसार हैं। घर में कलेश और लड़ाई झगड़ों का अंत होगा। संतान से सुख की प्राप्ति होगी। मन में पॉजिटिव विचार आएंगे। किसी संत या धार्मिक गुरु का आशीर्वाद प्राप्त होगा। लव लाइफ में सुधार आएगा। लंबे समय से चल रही बीमारी में कमी आएगी। दूसरा, तुला राशि। तुला राशि के जातकों पर भगवान कुबेर जी की कृपा दृष्टि बरसने वाली है और दुख दूर होने वाले हैं। नौकरी पेशे में उन्नति के योग बन रहे हैं। धन का लाभ भी होगा। नए काम की शुरुआत करने के लिए ये अच्छा समय है। रुके हुए कार्य सफल होंगे। घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा। जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा। तीसरा, सिंह राशि। सिंह राशि पर कुबेर जी की कृपा से सभी दुख दर्द दूर होने वाले हैं। लंबे समय से चल रही परेशानियों का अंत होगा। धन में बढ़ोतरी होगी। खास तौर से जो भी नौकरी पेशा वाले व्यक्ति हैं, उनके लिए ये समय बहुत ही शुभ रहेगा। नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं। इसके साथ ही साथ आय में बढ़ोतरी हो सकती है। आपको कोई शुभ समाचार हासिल हो सकता है, जिसकी वजह से आपका मन बहुत ही प्रसन्न रहेगा। कुबेर महाराज की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। next9spiritual से विनीत राय की रिपोर्ट।